है लो गाइस वैलकम टू लगी प्रोपटीज लगी प्रोपटीज में आपका सवगत है तो मैंने जैसे की बताया हुआ था कि हमारी यहां 12 तारीक को ओपनिंग थी तो यहां पर डी प्लस ए की जो ओपनिंग है वो यहां पर काम चल रहा है और यहां पर देखिए मार्किंग क काम हो चुका यहां पर मार्किंग लगा इला है कि इसी कहां यह यहां पर काम स्टार्ट हो और आप यहां पर जो काम स्टार्ट हो और जो काम स्टार्ट हो गो स्टार्ट होने वाला सामने आप देख रेहें इस अमारा ओपन प्लॉट आता है और बोपन प्लॉट की आप खाली जमीन नहीं कि आप उसकी बुकिंग करवा सकते हैं एक हजार स्कायर फिट की जमीन होती है जो कि आपको आसान किस्तों पे मिल जाती है वोकिंग अमांट हमारे यहां सेम प्राइज रहता है या आप रेडी रूम लेते हैं तो भी और ओपन प्लोट लेते हैं तो भी यह जो सामने समानी 15 कि रोट आप देख रहे हैं बंदा फिट के रोट सीधे यहां से अटाच होते हुआ जाती है एक रोड इस साइट की तरफ मुड़ जाती है अब यह मैं आपको दिखाऊंगी आप यह देखिए यहां पर नापा जा रहा है इंची टेप से हैं यहां से सीधा एक रोड आती ह इस साइट के तरह मुड़ जाती है यह पूरा इस साइट से 15 फीट के रोट जाती यह जो बाजुम सामने आफ देख रहे हैं यह गाला है है इधर से गाले निकलते हैं जो कि दुकान होता तो आप गाले भी ले सकते हैं हमारे यांगाले मिल जाते हैं आपको असानी से तो दोसर स्कायर विट का जो हमारा गाला आता है उसके अपकुल टोटल वैल्यू होती है दो लाक रुपए स्वारी नौ लाक रुपए कि और यहीं से सीधा अटाइच रोड आती है सीधा आपकी ओपन प्लोट की तरफ जाती है तो सामने से देखिए और यह जो आप देख रहे हैं यह हमारी गटर लाइन जाती है पूरी यह रोड की बांडरी खीच रही है यहां से रोड जाएगी 15 फिट की जो सीधा ओपन प्लोट से अटाच होगी ओपन प्लोट से जाते हुए यह सीधा सालयर गाल से अटाच होती है यहां से झाल से इनका पर मिलती है चोंकि आल टोल वैली होती हैं वारा लाग रूपए ह sequel में आपकोCHर मील जाता है अगर आप हमारे यहां booking करवाना चाहते हैं तो 11,000 देकर आप अपने घर की booking करवा सकते हैं जिसका 30% देने पर आपका काम स्टार्ट होता है बाकी 50% देने पर आपको position दे दिया जाता है बाकी 50% हमारी बस्ती उसके लिए आपको दो से तीन साल का टाइम दिया जाता है आसान किस्तों पर आप EMI पर जमा कर सकते हैं तो देख सकते हैं यह मार्किंग का काम यहां पर चल रहा है और अभी में आपको थोड़ा और जूम करके दिखाती हूं कि कहां तक का काम चल रहा है कि आगे की तरफ आगे की तरफ आपको यह सामने से मार्किंग दिखाई दे रही ओ चलिए अभी भूमी पूजन का काम होने वाला है भूमी पूजन देख लेते हैं लोग तो यह देखिए यह डी प्लस जी की जो ओपनिंग थी अमने बताई थी जर्दे की 12 तारीक के हमारी स् तो अभी यहां पर नारियल फूटेगा मिठाईयां बटेगी तो आप लोग देखिए किसी भी काम की सुरुवात करने से पहले पूजन करना जरूरी होता है तो काम अच्छा होता है तो यहां पर जो काम स्टार्ट हो रहा है उससे पहले यहां पर भूमी पूजन होने जा रही है और अभी नारियल फूटेगा आप देखते रहिएगा फोर ये सगुन भी हो गया है नेग भी चड़ गया है अभी है ये शुबारम हो चुका है अब नारियल का पानी अपने पीछे से फेक दीजिए थोड़ा सा ताकि इसके नियू जो है वो मजबूती से काम करें हाँ भाई घर मजबूत होना चाहिए ना भूमी पूजान हो चुकी है तो मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई